नमस्कार, एस्ट्रोयोगी में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशीष डंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में दैनिक राशिफल की। दर्शकों, शुरू करने से पहले खास अपील, अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें।
राशि मेष ओवरव्यू।
आपका दिमाग आज तेजी से काम करेगा, जिसका उपयोग आप भविष्य की योजनाएं बनाने में करेंगे। अगर आप केवल अपने लक्ष्यों पर ध्यान दें तो बाकी सब कुछ खुद ही योजना अनुसार होता चला जाएगा। कभी-कभी आपको अपनी बुद्धि का पूरी तरह से उपयोग करना चाहिए। अपना आत्मविश्वास बनाए रखें, इससे आप अपनी हर समस्या को हल कर लेंगे।
राशि मेष रोमांस।
कुंवारों, आज आप ऑनलाइन किसी से मिल सकते हैं। लंबी दूरी पर रहने वालों के बीच रिश्ता बनने की पूरी संभावना है। आगे बढ़ें और खोज जारी रखें। जिसके साथ बात कर रहे हैं उसके बारे में सावधानी रखें। किसी अजनबी से मिलना आपकी सुरक्षा का संकेत नहीं है। सुरक्षित रहकर ऑनलाइन पर मेलजोल बढ़ाएं।
राशि मेष करियर।
आज आपको अपने करियर के संबंध में किसी निपुण सलाहकार की सलाह की जरूरत होगी। सलाहकार का चुनाव करते समय सावधान रहें, कहीं आपको कोई गलत सलाह ना मिल जाए। वित्त से संबंधित कुछ बातों को जानने के लिए आप किताबों, अखबार या फिर इंटरनेट का सहारा लेंगे। साथ ही आप अपनी उन्नति के लिए सलाह लेना चाहेंगे।
राशि मेष फाइनेंस।
आपके लिए आज का दिन भाग्यशाली है, कहीं से पैसे आएंगे। आपकी लॉटरी खरीदने में रुचि नहीं है तो अगले कुछ दिनों में आप जो गाड़ी और संपत्ति खरीदना चाहते हैं, ध्यान रखें कि उसमें आपका भाग्यशाली नंबर जरूर हो। आज के दिन कुछ बचत हो सकती है, कहीं से अतिरिक्त रकम भी आने वाली है।
राशि मेष हेल्थ।
किसी भी वाहन को चलाते समय आज आपको बेहद सावधानी बरतने की जरूरत है, वरना दुर्घटना हो सकती है। आज आपको सड़क दुर्घटना में कोई चोट भी लग सकती है। पैदल और वाहन चलाते समय आपको बेहद सतर्क रहने की आवश्यकता है और ध्यान रहे, आप रोड पर यातायात के नियमों का भी पालन करें।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपको शायद अपने परिवार के किसी सदस्य के द्वारा लिया गया निर्णय सही ना लगे। इस निर्णय का असर आप पर भी पड़ सकता है, लेकिन आप इस स्थिति में नहीं हैं कि इसको बदल सकें। इसलिए अच्छा यही होगा कि आप इसकी शिकायत न करके इसे यूं ही स्वीकार कर लें। ध्यान रखें कि कुछ लड़ाइयां बिना लड़े भी जीती जाती हैं।
राशि वृष रोमांस।
प्यार भरी जिंदगी में आज वादा करने का दिन है। अपने साथी के साथ जीवन का भरपूर आनंद उठाएं। साथी का सच्चा प्यार आपको अपना बीता हुआ समय भुला देगा तथा प्यार के नए आयाम पर ले चलेगा। आप महसूस करेंगे कि आपको सच्चा प्यार, दिल की गहराइयों से चाहने वाला सच्चा साथी मिल गया है। आप इस रिश्ते को और अधिक मजबूत करने की भरपूर कोशिश में लग जाएं, क्योंकि ऐसा अवसर बार-बार नहीं मिलता है। आज के दिन को भरपूर जिएं।
राशि वृष करियर।
विक्रय या विपणन क्षेत्र के व्यक्तियों पर अपने पिछले काम व अधिकारियों का दबाव रहेगा। आज बदलाव के रूप में थोड़ा सा आराम किया जाना चाहिए। बीमा क्षेत्र के लोगों के लिए आज दिन बहुत अच्छा है।
राशि वृष फाइनेंस।
हाल में दिखावा और ठाट बाट पर खर्च करने के कारण आज आपको नकदी की कमी खलेगी। इसके चलते आज कोई कर्ज ले सकते हैं। आज आप पीछे रहें, दोस्तों को ही खर्च करने दें। पिछली गलतियों से सीखें, खर्च पर लगाम रखें, कुछ तो भरपाई होगी।
राशि वृष हेल्थ।
अगर आप किसी यात्रा पर जा रहे हैं तो रोड पर आपको ज्यादा सावधान होकर चलना होगा। आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा ताकि आपको रास्ते में पेट से संबंधित कोई समस्या ना हो जाए। आज आपको पेट से संबंधित कोई बीमारी हो सकती है, इसलिए जो भी खाएं उस पर ध्यान दें। आपको अपने खान-पान को लेकर बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता है।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आपका ही दिन है, क्योंकि आज सबकी नजरें आपके आकर्षक व्यक्तित्व पर ही रहेंगी। आज आपकी योग्यताओं व सफलताओं के लिए आपको पहचान मिलेगी। आज आप अपने प्रियजनों के साथ वक्त गुजारेंगे। इस अवसर का पूरा लाभ उठाएं।
राशि मिथुन रोमांस।
अपने साथी के लिए योग्य उपहार की खोज आपके प्यार को और अधिक बढ़ाएगी। अपनी योग्यता एवं समझदारी से अपने साथी को इस बात की अनुभूति कराने से नहीं चूकना चाहिए कि आप उसके प्रति कितने वफादार हैं। अपने दिल की चाहतों को अपने साथी के समक्ष रखने में न हिचकिचाएं।
राशि मिथुन करियर।
बैंकिंग के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों के लिए आज का दिन शुभ है। अतिरिक्त दायित्व और पदभार के कारण आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आपको अपने काम में सराहना मिलेगी। इन सभी सकारात्मक बातों का लाभ अपने भविष्य को बनाने में किया जाना चाहिए।
राशि मिथुन फाइनेंस।
अपने खर्चों पर नियंत्रण लगाएं। सिर्फ खरीदना है इसलिए खर्चते रहने की बात को काबू में लाएं। आज आपको ये भी लगता है कि आपके पास कुछ धन है जिसे खर्च करना जरूरी है और आप खरीदारी पर निकल पड़ेंगे। आज का दिन स्वयं के विषय में विचार करने का है। यदि आप अपने लिए कुछ करना ही चाहते हैं तब अपने दोस्तों के साथ समय बिताते हुए संतुलित खरीदारी कीजिए।
राशि मिथुन हेल्थ।
आज भी मानसिक तनाव रहेगा। आज का दिन चुनौतीपूर्ण रहेगा। आप चिंता न करें और अपने को किसी रुचि से भरे कार्य में लगाएं।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज का दिन उन विद्यार्थियों के लिए शुभ है जिन्होंने छात्रवृत्ति के लिए आवेदन किया हुआ है। ये अच्छी सूचना आपको अपने शैक्षणिक उद्देश्यों को प्राप्त करने की प्रेरणा देगी। आप इस समय शायद विदेश जाने की सोच रहे हैं। इन सकारात्मक अवसरों का पूरा लाभ उठाएँ।
राशि कर्क रोमांस।
अपने मन की चाहतें अपने साथी को बताने से आपके संबंध में नई जान आएगी। ये न सिर्फ़ आपको उस भारी बोझ से छुटकारा दिलाएँगी जो आप अपने दिल पर लेकर घूम रहे हैं, बल्कि प्यार दिखाने का रास्ता भी खोलेंगी। आपके संबंध को साफ़ बातचीत से बहुत फ़ायदा पहुंचेगा।
राशि कर्क करियर।
यदि आप नौकरी बदलने की सोच रहे हैं तो इसके लिए काफ़ी सारी योजनाएँ बनाने की आवश्यकता है। यदि इस निर्णय को थोड़ा सा आगे बढ़ा दिया जाए तो ज़्यादा सही होगा। आपके वर्तमान कार्यालय में आपको सहकर्मियों का भरपूर सहयोग मिला है, साथ ही किसी प्रभावी व्यक्तित्व का साथ भी।
राशि कर्क फाइनेंस।
अपने फैसले को और प्रभावशाली बनाने के लिए अपने लकी नंबर का इस्तेमाल कीजिए। कोई बड़ी खरीदारी कर रहे हैं तो उसके दस्तावेजों का भी अपने लकी नंबर से मिलान कराइए। इससे आप फ़ायदे में रहेंगे और कहीं से पैसा आता भी दिखेगा।
राशि कर्क हेल्थ।
योग विशेषज्ञ द्वारा दिए गए बहुमूल्य टिप्स आपके लिए लाभकारी सिद्ध होंगे। ध्यान रहे, आप कुछ समय निकालकर आराम ज़रूर करें। आराम करते समय आप तनाव को अपने कंधों से निकाल फेंकें और इस समय आप अपने विचारों को भटकने न दें। ऐसा नियमित करने से आपको आराम मिलेगा और ऊर्जा भी बढ़ेगी।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आपको ये जानकर बहुत बुरा लगेगा कि जिनको आप अपना दोस्त समझते थे, वही पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं। ये सब सुनकर आप अपना आपा न खो बैठें, बल्कि शांति व धैर्य से परिस्थिति को संभालने की कोशिश करें। इन लोगों से बात करें और ये जानने की कोशिश करें कि आपके रिश्ते में खटास का क्या कारण है।
राशि सिंह रोमांस।
आज आपको अपने फौलादी इरादों से अपने साथी के बारे में अवांछित विचारों को निकाल देना चाहिए। आपस में व्याप्त गलतफहमियों को मिटाने का भरसक प्रयत्न करें, जिससे आपसी प्रेम व समझदारी बढ़ सके।
राशि सिंह करियर।
आज आपको लोगों से मिलते रहना चाहिए। इससे आप कई महत्वपूर्ण लोगों से संबंध कायम कर सकेंगे। अपनी संस्था के बड़े लोगों से मिलने में न हिचकें, वो आपके साहस की प्रशंसा ही करेंगे।
राशि सिंह फाइनेंस।
यदि आपकी विदेशी संस्थाओं से साझेदारी है तो समय अच्छा है। अपने व्यापार और शिक्षा के विस्तार में इस मौके का इस्तेमाल करें। अपना हौसला बनाए रखें। आप पाएँगे कि आपको आपकी मेहनत का फल मिल रहा है।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आप अपनी स्वास्थ्य संबंधी क्रियाओं पर ध्यान देंगे। आज आप योग और ध्यान के बारे में सोचेंगे, जिससे आपका मानसिक स्तर सुधरेगा। आज आप ताज़ा खाना खाने पर ध्यान देंगे ताकि आप संतुलित आहार ले सकें। आप अपने मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे ताकि आपका मूड अच्छा बना रहे। आज आप जीवन के हर स्तर पर अच्छा महसूस करेंगे।
राशि कन्या ओवरव्यू।
अगर आपको लग रहा है कि आपके परिवार के सदस्यों के बीच कोई तनाव चल रहा है तो आपको उस समस्या को जड़ से उखाड़ फेंकने की कोशिश करनी चाहिए। रिश्तों के बीच कड़वाहट पैदा न होने दें। आज आप पूरा प्रयास करें कि सब परिजन एक दूसरे के साथ प्यार से रहें और एक दूसरे पर भरोसा करें।
राशि कन्या रोमांस।
रोमांस की दुनिया में आज सब्र ही सब कुछ है। आप महसूस करेंगे कि आपका गुस्सा आपसे वो चीज़ें कहलवा रहा है जिनको लेकर आप बाद में पछताने वाले हैं। आज आपका गुस्सा बहुत देर तक नहीं टिकेगा, पर गुस्से के वक्त कहे गए कुछ अनुचित शब्दों का असर काफ़ी दिनों तक रहेगा। आज आपका लक्ष्य होना चाहिए, अगर कुछ अच्छा कहने को नहीं है तो चुप रहो।
राशि कन्या करियर।
नई नौकरी के बारे में अभी आप कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं कि क्या करें। ध्यान रखें कि अगर आप अपने गुस्से पर काबू नहीं रखेंगे तो आपको व्यावसायिक क्षेत्र में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ध्यान से सोचें और अपने भविष्य के उद्देश्यों को अपने सामने रखें। कुछ नया आजमाने से भी परहेज न करें।
राशि कन्या फाइनेंस।
वास्तव में आज आपको निश्चित रूप से पुरानी पैतृक संपत्ति, ज़मीन जायदाद या आभूषण के रूप में प्राप्त होगी। ये आपके द्वारा कमाया हुआ धन नहीं है, अतः यह आपके लिए एक आकर्षक इनाम है। इस आकर्षक तोहफे की सराहना करें, क्योंकि ये आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार लाएगा।
राशि कन्या हेल्थ।
मदिरा पान से दूर रहें। हो सकता है आज आपको मानसिक तनाव रहे, इसलिए शराब के बारे में ना सोचें। घर पर ही रहकर आराम करें और खुद को बुरी आदतों का शिकार ना बनने दें।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आपके घरेलू जीवन में कुछ उथल-पुथल हो सकती है, लेकिन परेशान न हो, जो होगा अच्छे के लिए ही होगा। घर पर मेहमानों के आने से शोर तो बढ़ेगा ही, खुशियाँ भी बढ़ेंगी। अगर उनके साथ मज़े करने के लिए आपको अपनी रात की नींद भी गंवानी पड़े तो भी तैयार रहें और एक दूसरे के साथ का पूरा आनंद उठाएँ।
राशि तुला रोमांस।
आपका सुंदर शारीरिक ढांचा आज किसी को बहुत ज़्यादा आकर्षित करेगा, पर आप उसके प्रति उचित प्रतिक्रिया देने में असमर्थ होंगे, बल्कि आप दो कदम पीछे हटना चाहेंगे। आप ये सोचने को विवश होंगे कि इस नए रिश्ते से मैं क्या पाना चाहता हूँ। आप निर्णय लेते वक्त असमंजस में रहेंगे।
राशि तुला करियर।
आज कोई खास काम या आकर्षक योजना आपको सारा दिन घेरे रहेगी। आपका सारा दिन इस बारे में सोचने में ही निकल जाएगा। इसके पूरा करने में आप अपनी सारी मेहनत लगा देंगे।
राशि तुला फाइनेंस।
आज का दिन गाड़ी खरीदने के लिए अच्छा नहीं है, इसलिए आपके लिए सलाह यही है कि आज नई गाड़ी की खरीदारी ना करें। आज खरीदी गई गाड़ी आपके तनाव और चिंता का कारण बन सकती है, इसलिए गाड़ी खरीदने की योजना अभी टाल दें।
राशि तुला हेल्थ।
आज आप उदास हो सकते हैं, चुनौतियां भी होंगी, परंतु आप अपना मूड बनाए रखें और अच्छा महसूस करने की कोशिश करें। आज के दिन को बीतने दें, कल फिर नई शुरुआत होगी।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आपकी शायद किसी उच्च अधिकारी के साथ न बने, लेकिन आपके लिए अच्छा होगा कि आप अपनी समझ और कूटनीति से अपना काम निकलवा लें। आप अपनी बात उनको अच्छी तरह समझाने की कोशिश करें। आप अपने आप को बार बार याद दिलाते रहें कि आपको कूटनीति से पेश आना है।
राशि वृश्चिक रोमांस।
आप अतिरिक्त खुशी में मग्न होकर अपने साथी के लिए कुछ कर गुजरने की स्थिति में हैं। इन दिनों आप दोनों ही रोमांटिक मूड में मग्न हैं। आज के दिन अपने साथी को कोई उपहार भेंट में दीजिए।
राशि वृश्चिक करियर।
नवीन काम के साथ ढेर सारे उत्तरदायित्व भी सामने आएंगे। आपको संस्थान के प्रतिमान के साथ चलने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी। संस्थान के किसी तकनीकी काम में आपकी प्रतिभा का परिचय मिलेगा। यदि कड़ी मेहनत से काम करेंगे तो आप एक विजेता के रूप में उभरेंगे।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
इस वक्त आपके लिए बाजार में पूंजी निवेश करना बहुत लाभदायक है। फिर भी आप बहुत ही बुद्धिमत्तापूर्ण एवं शोधपूर्ण तरीके से इस अवसर को ग्रहण करें। पहले आप अपने पूरे पूंजी निवेश के प्रारूप के बारे में सोचेंगे। कम लाभ एवं लंबी अवधि के लिए किए गए निवेश व्यवसाय के लिए अच्छे आधार तय कर सकते हैं।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आपको डॉक्टर के पास जांच के लिए जाना चाहिए। हो सकता है आप ठीक हों, मगर फिर भी आपको जांच करानी होगी। क्यों ना आज ही दांत के डॉक्टर से समय लें ताकि आज ही सफाई करा सकें। जो भी फैसला आप आज लेंगे वो आपके भविष्य में लाभदायक होगा।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आपको लगेगा कि आप बहुत भाग्यशाली हैं। आपके आसपास के लोगों को भी ऐसा ही लगेगा। आज आप अपने परिवार व कार्यालय के लोगों के लिए भी भाग्यशाली साबित होंगे। इस अवसर का फायदा उठाते हुए दूसरों की मदद करें, वो आपको इसके लिए सराहेंगे।
राशि धनु रोमांस।
आज आप ये जान सकते हैं कि आपको प्यार हो गया है। जीवन अब अलग और सब कुछ ताजा व नया लगेगा। ऐसा लगेगा कि आप और आपका साथी एक दूसरे के लिए ही बने हैं। दोनों का प्यार में होना सुखद बात है, वह ये आगे ज्यादा गहरा हो सकता है। याद रखें कि एक दूसरे की देखभाल के प्रयास आपके संबंध में आगे के लिए नई जान डालेंगे।
राशि धनु करियर।
आप लगातार अपने करियर को आगे बढ़ाने का प्रयास करते रहेंगे, लेकिन ध्यान रखें कि इसके लिए आप ऑफिस में बहुत ज्यादा काम करना शुरू ना कर दें। आप पर काम का बोझ बहुत बढ़ गया है और आप कुछ थका हुआ सा महसूस करने लगे हैं। संतुलन बनाकर रखें। अगर जरूरत हो तो काम को पूरा करने के लिए आप थोड़ा और समय भी मांग सकते हैं।
राशि धनु फाइनेंस।
यदि आप पूंजी निवेश के लिए अपने इलाके में अचल संपत्ति खरीदना चाहते हैं तो आज ही उसका निर्णय कर लें। जमीन जायदाद पर किया गया खर्च आगे चलकर बहुत ही फायदेमंद साबित हो सकता है। इससे अचानक धन वर्षा भी हो सकती है। ऐसे लाभ का आप तहे दिल से स्वागत कर सकते हैं।
राशि धनु हेल्थ।
जिन्हें भी ब्लड प्रेशर और मधुमेह की शिकायत है, उन्हें अपनी सेहत के लिए सावधान रहना होगा। ध्यान रहे, आप वही भोजन खाएं जो आपके लिए उचित है और व्यायाम भी करें। कोशिश करें कि तनाव ज्यादा ना लें। योग और ध्यान केंद्रित करने जैसी प्रतिक्रिया अवश्य करें। इससे आप एकदम फिट रहेंगे।
राशि मकर ओवरव्यू।
छोटी छोटी बातों पर आज आपकी अपने परिजनों से अनबन हो सकती है। आज आप अपने आप को शायद अकेला सा महसूस करें। आज आप महसूस करेंगे कि आपकी रुचियां आपके परिजनों की रुचियों से बिल्कुल अलग हैं। आपके घर के बड़े बुजुर्गों को आपकी पसंद कुछ अटपटी सी लगे, लेकिन आज का दिन धैर्य रखने का है और चाहे कुछ भी हो, आपको इस बात को सराहना चाहिए कि आपके परिवारजन इतनी भिन्नता के बावजूद एक दूसरे को कितना प्यार करते हैं।
राशि मकर रोमांस।
आप आज किसी ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिनका अपने माता-पिता से परिचय कराने में आपको कोई संकोच नहीं होगा। आपकी पसंद पर आपसे भी ज्यादा आपके अभिभावक खुश होंगे, क्योंकि वो पार्टनर आपके साथ-साथ आपके घर वालों की भी खातिर करता है। आप इस रिश्ते को आगे बढ़ा सकते हैं और शादी की तैयारी शुरू कर सकते हैं।
राशि मकर करियर।
आज आप अपने कार्यालय में तनावपूर्ण माहौल पाएंगे। आप अपने आप को शांत रखें, वरना इसके कारण परेशानी आ सकती है। आज आपका सबसे महत्वपूर्ण काम यही है कि आप शांति से काम करें और अपने लंबे समय के लक्ष्यों पर ध्यान दें। अच्छा होगा कि छोटी-छोटी बातों पर ध्यान ना दें।
राशि मकर फाइनेंस।
आप सावधान रहें, क्योंकि आज आपकी कोई प्रिय वस्तु खोने का भय है। ये तय कर लें कि आपको जानकारी है कि आपने अपनी सभी मूल्यवान वस्तुएं कहां-कहां रखी हैं तथा उन्हें असावधानी से ना रखें ताकि उसके नुकसान से आपको पछतावा ना हो।
कोई सामान एक जगह से दूसरी जगह रख रहे हैं तो जल्दी से उसका निर्धारण कर लें, वरना चोरी होने की आशंका बनी रहेगी।
राशि मकर हेल्थ।
आज आपको सेहत को लेकर सावधानी बरतने और नियमित व्यायाम करने की आवश्यकता है। ज्यादा मेहनत वाली व्यायाम करें ताकि आपका पसीना निकले। अपना ध्यान व्यायाम में लगाएं, इससे आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। हो सकता है शुरुआत में आप थकावट महसूस करें, मगर बाद में आप खुद महसूस करेंगे कि आपकी सेहत बेहतर हो रही है।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप घर में झगड़ा कर सकते हैं। अपने गुस्से पर काबू रखें। यह झगड़ा घर की साफ सफाई या घर की जिम्मेदारियों को लेकर हो सकता है। झगड़ा करने से बचें और अपने घर की शांति बनाए रखें।
राशि कुंभ रोमांस।
आपके शांत व रोमांटिक जीवन में अपने साथी के साथ कुछ मतभेद हो सकते हैं। इन अवांछनीय परिस्थितियों से निपटने के लिए यदि आप अपने साथी को प्यार भरी निशानी देंगे तो वह अचूक इलाज साबित होगा, जिससे आपसी प्रेम फिर से उमंगे भरने लगेगा।
राशि कुंभ करियर।
व्यापारिक प्रबंधकों के लिए आज का दिन शुभ है। आपको कंपनी में एक उच्च पद शीघ्र ही मिल सकता है। इसके साथ ही उत्तरदायित्व और काम के बोझ के लिए तैयार रहना होगा। आज आपको सही संभाषण कला का लाभ मिलने वाला है। आपको सही सेहत के लिए अपने काम के तनाव को लेकर कुछ करना होगा।
राशि कुंभ फाइनेंस।
व्यवसाय में धीमी गति से कामकाज चलने के कारण आप आर्थिक रूप से तनाव में घिर सकते हैं, लेकिन चिंतित होने से अच्छा है कि अपने व्यवसाय में सुधार करने की कोशिश करें। कई सारी योजनाएं जो अधर में लटकी हैं, उन्हें पूरा करने के लिए सबसे जरूरी है कि आप पहले इसके लिए सावधानी पूर्वक योजना बनाएं। आपके लिए अच्छा रहेगा कि कोई नया काम शुरू करें, इससे पहले उन्हें जरूर पूरा कर लें जो पहले से ही हाथ में हैं। संभल कर चलेंगे तो अपने आर्थिक लक्ष्य को भी पूरा कर लेंगे। जो भी हो, अच्छे परिणाम के लिए अपनी नीतियों को भी थोड़ा बदलना होगा।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आप थोड़ी सी थकावट महसूस कर सकते हैं। आज आप घबराए हुए हैं और इसका कारण ढूंढने में भी असमर्थ हैं। आप वजह ढूंढने की कोशिश न करें, आराम करें और गहरी सांसें लें ताकि आप हर समय अच्छा महसूस करें। ये वक्त गुजरते ही आप फिर से पहले जैसी स्थिरता महसूस करेंगे।
राशि मीन ओवरव्यू।
आप अपनी जान पहचान के जरिए अपने व्यावसायिक और सामाजिक जीवन में सफलता पाएंगे। इस रिश्ते को बनाए रखें क्योंकि इससे आपके जीवन में बहुत से बदलाव आएंगे। आप उनको अपनी मदद के लिए धन्यवाद कहना न भूलें।
राशि मीन रोमांस।
आज आप आनंद प्राप्त करने की भावना के कारण सभी का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेंगे। कार्यालय के किसी साथी से मजाक में कुछ ऐसी बात हो सकती है जिसका पछतावा आपको आने वाले दिनों में रह सकता है।
राशि मीन करियर।
पदोन्नति के साथ उत्तरदायित्व भी आपके साथ हैं। इस जिम्मेदारी से आपका आत्मविश्वास व जिज्ञासा बढ़ेगी। आपको सबसे ज्यादा प्रबंधकीय उत्तरदायित्वों और सकारात्मक विचारों की जरूरत होगी। इसी के साथ अपनी सीमाओं को बढ़ाते हुए कल का मार्ग प्रशस्त करें।
राशि मीन फाइनेंस।
आज आमदनी कम, खर्चा ज्यादा है। यहाँ तक कि खर्च आपकी कमाई से भी ज्यादा हो सकता है। जरूरी है कि अपने खर्च का एक बार लेखा जोखा ठीक से निकालें, नहीं तो स्थिति चिंताजनक भी हो सकती है। तय कर लें कि पांव उतना ही फैलाना है जितनी लंबी चादर है।
राशि मीन हेल्थ।
आज आपको सुरक्षित खाना और बचाव के सुरक्षित तरीके इस्तेमाल करने पड़ सकते हैं, इसलिए आप अपने परिवार वालों को किसी बीमारी या संक्रमण से दूर रखें। ध्यान रहे, आप ज्यादा तापमान और ज्यादा भीड़ वाली जगह ना जाएं। आप छोटी-छोटी बीमारी जैसे कफ और कोल्ड को थोड़ा सा दिमाग लगाकर दूर भी कर सकते हैं।